भारत का हर एक प्रधान मंत्री, हर साल, लाल किले से एक ही बात बोलता है, स्वार रोजगार, स्वार रोजगार, स्वार रोजगार, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट ही भारत का भविश्य है मुझे पता चला आज के समय में भारत में पचास हजार बच्चे पैदा हो रहे हैं हर रोज अलो एवरी डे फिफ्टी थाउजड न्यूबॉर्ण बेबी यह बच्चे बड़े होंगे आने वाले समय में ऐसा भी होगा कि हर रोज पचास हजार बच्चे एडल्ट हो रहे हैं उनको नौकरियां चाहिए कौन सी ऐसी सरकार आएगी जो पचास हजार बच्चों को नौकरी दे पाएगी हर रोज एवरी डे नाट पॉसिवल भास भारत कब हमिश्य बनाना है तो हमें सिरफ एग चीज़ चाहिए वो है स्वार रोजगार कितना अच्छा होगा अगर हर आदमी अपने लिए खुद रोजगार क्रियेट कर पाए कितना अच्छा होगा अगर हर आदमी अपने रोजगार को पहले खुद क्रियेट करें और उसके बाद नौगर पे लिए रोजगार क्रियेट करें अच्छा तो होगा लेकिन ये कैसे हो सकता है दोस्तों ये कैसे हो सकता है इस question mark का जवाब है network marketing नेट्वर्क मार्केटिंग एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो सबसे पहले स्वार रोजगार को बढ़ावा देता है मैंने देखा है भारत में मेरे हिसाब से कम से कम दो-तीन करोड लोग तो नेट्वर्क मार्केटिंग करते होंगे यह वो लोग है जिनको लोगरी की जरूप नहीं है जिनको लाइमों में लगने की जरूप नहीं है जिनको अपने बास पर डिपेंड होने की जरूप नहीं है जिनको इस चीज़ पर मिरभर होने की डिपेंड नहीं है वो डिपेंड नहीं है इस चीज़ पर कि उनकी कमपनी प और लोगों को भी करियर दे रहे हैं और लोगों को भी employment दे रहे हैं और लोगों को भी सिखा रहे हैं कि आप किस तरीके से अपनी life में आगे बढ़ सकते हैं So friends, network marketing आज के समय में भारत के लिए एक सबसे जरूरी चीज है और मैं धन्यवाद करता हूँ भारत सरकार का जिसने कुछ महीनों पहले network marketing के लिए guidelines भी तयार कर दिये क्योंकि बहुत सारी ऐसी company थी जो इस industry को बदनाम कर रही थी मैं धन्यवाद देता हूँ भारत सरकार का guidelines आ चुकी है और आप कुछ अच्छी companies ही इसमें काम कर पाएंगी दोस्तों यकीन मानिये network marketing एक ऐसे industry है जो ना सिर्फ आपको entrepreneur बनाता है ना सिर्फ आपको businessman बनाता है बलकि आपको एक leader बनाता है आपको एक समाज से भी बनाता है आप लोगों की मदद कर सकते हैं और आप employment अपने लिए create करने के साथ साथ अपने समाज में भी employment create कर सकते हैं तो friends आज का मेरा topic सिर्फ इतना था अरे भाई क्यों रोते हो अगर आपको भी दिक्कत है अपने boss से अगर आपको भी दिक्कत है अपनी salary से अगर आपको भी दिक्कत है अपने हालाग से तो आओ network marketing अपनी बाहे पसार कर आपके सामने खड़ा है आओ और हम गले लगाने के लिए तयार है लेकिन आपका एक decision चाहिए क्योंकि एक कदम अगर आप आगे बढ़ेंगे तो network marketing दस कदम आपके लिए आगे बढ़ेगा So friends, I wish you all the best उमीद करता हूँ मेरी आज की बातों से आपको कुछ अच्छा महसूस हुआ होगा और हाँ, ये वीडियो उनको जरूर भीजिएगा जो लोग job भी करते हैं और रोते भी हैं क्या करूं यार बड़ा परेशान हूँ प्लीज उनको जरूर भेजिए